हेलो गाईज सब्सक्राइब तो रैपकान और प्रेस तबेल ऐकन तो हमारे पडोस वाले डिस्टिक यूपी पंद्रा से एक ट्रैक है जिसका नाम है यूपी 15 फ्रीवर्स टू और हमारी डिस्टिक है गाजियाबाद यूपी 14 तो इस रैपर का नाम है रैपर निक जनरली मेर इस चैनल पर नए रैपर ही प्रमोट होते हैं तो आप क anlam निक मेरट से हैं तो चलिये इस पर करते हैं रियक करने से पहले थोड़ा सा क्रेडिट देख लेते हैं क्योंकि इस ट्रैक की मेरे को म्यूजिक बीट अच्छी लगी और क्योंकि आप ट्रैक एंजोए कर पाओगे और लेरिक्स जो है वो सिंपल हिंदी लेंग्वेज है तो समझने में भी आसानी है ज्यादा कु कि पाला स्पेसल थैंक्स तो ए ट्रैक आया है देसी वाइब रेकॉर्ड्स पे तो गाइस चलिए अब सुरू करते हैं सो गाइस हेर वी गो भाई सब्दों का प्रयोग जो किया है नहीं जो जो एलिमेंट्स इन्होंने अभी तक वीडियोग्राफिय में यूज किया है जो जो लोग इस से रिलेटेड हैं उनको सही तरीके से राइमिंग के साथ बैठाया है भाई खतरनाग मेरे को बहुत अच्छा लाएब जैसे क्रियो के बारे में बात किया फिर इनका रेकॉर्ड जो देसी वाइब रेकॉर्ड के बारे में कैसे इंपलिमेंट किया काफी मस लगाओं मेरे को vibe जो आ रही न वो enjoy करने वाली मतलब beat पे आप आराम से cool enjoy कर सकते यार ऑड जिट देट देट रैप का ये swag भज़ेगा अब रिपीट मैं अडिक्ट फूरा लिट थोड़ा थिख फिट वीड यूद पंदर रची बोली गंदी गालियों से hit पेता किक क्या गालियों इसे बैग करते हैं अदिक्ट पूरा लिट थोड़ा ठीक बिता वीड्यू पिपंद्र रची बॉली गंदी गालियों से हिट पेता खीक मैंप्रैडेट यहां सीन पूरा लिट इस गेम यहां ना खेलो तुमें कर देंगे फिट बद मशिक अहां तुम डिस जी एक एम लेंगे मतलब भी नहीं है तो भॉल सुट्वेत्व कर देंगे टो बाई बिलक्ल बार है जो थ्रों चरल प hp- ata s यह गार प्राना वर संदा रहा है कोई इनको डिस भी किया I think देखते हैं क्या डिस के वारे में बात कर रहे हैं डिस सम्वन डिस टू बोहिमिया I think जमना पार से कोई है डिस टू बोहिमिया इका फिचरिंग असोमन एन एस्टोन पता नहीं कौन है जो भी कोई साट डिस किया है इनको क्या इनको नहीं किया डिस टू बोहिमिया है तो यह क्यों reply कर रहे है जो भी मसला है मेरे को पता नहीं क्या है क्या इसू 47 वाला बार I think एक एक 47 की बात कर रहे है या 47 की बात कर रहे है रैपर 47 बाई इन्होंने चो राइमिंग बैठा ही नहीं मतलब खटपिट खटपिट पुरा परफेक्ट बैट रहे है मतलब इन्होंने राइमिंग को बहुत परफेक्टली बीट के साथ मैच किया है इनकी आस्की का गम मुझे खुद से भी जादा है लोगों के कह रहे हैं कि जो मेरे गम मेरा गम है साथ जो लोगों के आस्की की गम से जादा है साथ कुछ समझ में नहीं है पिर से सुनते है यह बैठे ले के आश्की का मुझे खुद से भी जादा है जो यह प्रौविशन CCL वक्त ने सिखाया मुझे जीना मुझे शांसे आदमी बनाया मुझे बस एक चांस ने मा का आशिरवाद बाकी सब मेरी लाथ पे इसपेसल तेंक्स तू डांस क्रियो बाई काफी कतरनाग वीडियो काफी मस लगी बाई एंड में कुछ है क्या और UP 15 Desi Vibe Records तो guys वीडियो काफी अची है लेरिक्स मेरे को काफी अची लगी जो। राइमिंग skill इन्होंने Embed की है खडपिट खडपिट तो राइमिंग बहुत परफेक्टली इन्होंने Desi Slanks के साथ मिक्स किया है मेरे को काफी पसंद आया इनका इंट्रो मेरे को काफी पसंद है आप इंट्रो में देखोगे जब स्टार्ट किया इन्होंने देखरो दिस वन पार भाई क्या मस्त कैमरा लेके गए हो पास थोड़ा सा मेरे को बहुत अच्छा क्वालिटी और एक बहुत प्रोफेस्टनलिज्म निकल के आई है इससे बाकी भाई की लिरिक्स बहुत पसंद आए मुझे जो इन्होंने देशी स्लैंक्स के साथ मिक्स किया भाई खतरनाथ नेक्स तिंग जो इन्होंने अपने जहां से बिलॉंग करते हैं साथ में जो क्रू इनके साथ है जो लेवल है उन सब सारे एलिमेंट्स को इस्तेमाल करके इन्होंने अपने लिरिक्स में डाले हैं जैसे अभी एक्जांपल की तरह पे इनका ट्रैक देखते हैं यहां लोंडे सारे हिट यूपी पंदरा जो इनको रिनोट कर रहा और लोंडे जो इनके साथ हैं और जो यूपी पंदरा से हैं उनको उनके बारे में इन्होंने डाला अपने लिरिक्स में यहां सीन पूरा लिट देसी वाइब ऑन्दा क्या बोले जो भी कहें कि देसी वाइब जो रेकॉर्ड लेवल है इनके साथ है तो सीन पूरा हिट है तो सारे एलिमेंट्स और सारे देसी स्लैंग सब कुछ मिक्स करके इन्होंने बहुत अच्छा एंजॉइबल और फंकी टाइ है जिस पर मैं रियक कर रहा हूं रैपर निक काफी अच्छे रैपर हैं इनको भी सपोर्ड कीजिए लिंक इंदर डिस्क्रिप्शन है इस ट्रैक का बाकी वीडियो यहीं पर खतम होती है और हाँ जो लोग मेरे को रिक्वेस्ट बेज रहे हैं ट्रैक्स पर रियक करने के ल तो गाइज वो यूटूब खुद ही हटा देता है उस कमेंट को हटा देता है यूटूब से तो कमेंट मेरे को फिर से मिल नहीं पाते हैं तो गाइज प्लीज आप मेरे को डियम कर सकते हो इंस्टाग्राम में और फॉलो कर सकते हो अपडेट्स के लिए तो गाइज अगर मेरे को Instagram में comment करोगे या DM करोगे तो आपको बहतर response मिलेगा आपका हर message का reply करने का कोशिस करूँगा So guys, इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर अगली वीडियो में